Hi, this is nhgreene from Green English. आज हम साइकिल से रिलेटेड 10 ऐसे शब्दों को सीखेंगे जिन्हें अक्सर मिसप्रोनाउंस्ड किया जाता है और ये अंग्रेजी के शब्द हिंदी में हूबहू इस्तेमाल किए जाते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। साइकिल एक English शब्द है जिसे हिंदी में साइकिल कहा जाता है। इसे English में bicycle भी कहते हैं। बाई का मतलब दो होता है, दो पहियों वाला। ट्राइसिकल तीन पहियों वाला जिसे रिक्शा कहते हैं। पहला Word जो mispronounced किया जाता है वह इसे फॉर्क कहा जाना चाहिए, लेकिन इसे फ्रॉक कहा जाता है, जो कि गलत है। फॉर्क का मतलब होता है दो मेटल पीसेस जिस पे साइकिल और मोटरसाइकिल का पहिया जो है फिट किया जाता है। दूसरा Word जो mispronounced किया जाता है यह मड गार्ड है, इसे मोटर गार्ड कहा जाता है। मड का मतलब कीचड़, गार्ड मीन्स रक्षा करना, जो कीचड़ से हमारी रक्षा करता है आ, उसे मड गार्ड कहते हैं। तीसरा Word जो mispronounced किया जाता है इसे स्पोक कहा जाना चाहिए, इसे स्कोप कहा जाता है, जो कि गलत है। स्पोक का मतलब होता है पतले पतले छड़ जो रिम और हब को एक दूसरे से मिलाता है, जिसपे रिम फिक्स होता है। चौथा Word जो mispronounced किया जाता है इसे ट्यूब कहा जाना चाहिए, इसे ट्यूर कहा जाता है, जो कि गलत है। पांचवा Word जो mispronounced किया जाता है वह यह वाल्व ट्यूब है, इसे वाल्व ट्यूर कहा जाता है। वाल्व का मतलब होता है एक ऐसा डिवाइस जो लिक्विड या गैस के फ्लो को कंट्रोल करे या एक डायरेक्शन दे, और ट्यूब जो वाल्व पे लगा होता है उसे वाल्व ट्यूब कहा जाता है। छठा Word जो mispronounced किया जाता है वह यह पेडल है, इसे पॉडिल कहा जाता है। सातवां Word जो mispronounced किया जाता है यह रिम है, जिसे रिंग कहा जाता है, जो कि गलत है। रिम का मतलब एक मेटल एज जिस पे टायर को फिक्स किया जाता है, और टायर जो Word है T I R E American spelling होता है, जबकि टी वाई आर ई यह ब्रिटिश स्पेलिंग होता है। आठवां Word जो mispronounced किया जाता है वह यह कैरियर है, इसे क्लियर कहा जाता है, जो कि गलत है। कैरियर कैरी से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है ढोने वाला। यह फ्रंट कैरियर भी हो सकता है और बैक कैरियर भी हो सकता है। नाइन्थ Word जो mispronounced किया जाता है वह यह स्टैंड है, इसे स्टैंड कहा जाता है, जो कि गलत है। स्टैंड, डबल स्टैंड और सिंगल स्टैंड भी हो सकते हैं। स्टैंड का मतलब खड़ी करना।
दसवां वर्ड जो mispronounced किया जाता है वह इसे स्प्रॉकेट कहा जाना चाहिए, इसे स्पॉकेट कहा जाता है, जो कि गलत है। स्प्रॉकेट का मतलब होता है एक पहिया जिसके चारों तरफ दांत, दांतेदार किनारा हो, या एक दांत को भी स्प्रॉकेट कहा जाता है। पूरे को हम स्प्रॉकेट व्हील भी कहते हैं, या चेन रिंग, चैन व्हील का वर्ड का भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी कुछ words हम देख लेते हैं। स्पिंडल एक छड़ जो मशीन के अंदर घूमती है या मशीन के अन्य भाग उसके चारों ओर घूमते हैं, इसे धुरी भी कहते हैं और एक्सेल वर्ड भी इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्रैंक, क्रैंक एक हैंडल या छड़ जो एल शेप में होता है, जिसे खींचा या घुमाया जाता है ताकि गति प्राप्त की जा सके। इसे ब्रेक रोटर कहते हैं। रोटर का अर्थ होता है कि मशीन का कोई पार्ट जो किसी भी पॉइंट से घूमता हो, जैसे हेलीकॉप्टर का पंखा जो होता है उसे भी रोटर कहते हैं। इसे ब्रेक डिस्क भी कहा जाता है। इस फ्रेम में हम डिफरेंट टाइप के ट्यूब देख रहे हैं। ट्यूब का मतलब होता है हॉलो पाइप, और यहाँ पे टॉप ट्यूब, डाउन ट्यूब और सीट के नीचे जो है और उसे सीट ट्यूब, और सीट जिस पे स्टे रहता है उसको सीट स्टेज, स्टेज मीन्स ठहरना या रहना। और ये चैन स्टेज और हेड ट्यूब, ये हेड ट्यूब के नीचे फॉर्क है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस फ्रेम में दिख रही हैं।